अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम एक्सरसाइज टू पॉइंट वन का क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी करेंगे। तो इसमें जो सवाल ये है कि number of litres of water in a tank t minutes after the water starts draining out of the tank is given by. ये आपको जो एफ ऑफ टी गिवन है ना, एक्चुअली ये आपको height of the tank given है। तो हमने क्या फाइंड करना है, जो हमारे पास पहला पार्ट है what is the average rate of at which the water flows. ठीक है, तो हमने पहला जो काम करना है कि average rate of flow of water, ठीक है, तो उसके लिए हम फार्मूला यूज़ करेंगे f of one minus f of five divide by one minus five. जो आपने फार्मूला पहले पढ़ा हुआ है कि f of x minus f of a divide by x minus a, ठीक है, तो यहाँ पर वो वाला फार्मूला हमने इसमें अप्लाई किया है, यानी फर्स्ट मिनट से लेकर पाँच मिनट तक और वन माइनस फाइव यानी डिफरेंस जो है टाइम का। तो उसके लिए अब हमारे पास जो फंक्शन है यानी एफ ऑफ टी जो है वो two hundred three minus thirty minus t है। तो सबसे पहले आपने फंक्शन की वैल्यू में टी की जगह वन पुट कर देना है। तो two into sorry two hundred into thirty minus one का होल स्क्वायर माइनस, अब एफ ऑफ फाइव है तो two hundred thirty minus five का होल स्क्वायर और divide by one minus five. तो इसको हमने सिंप्लीफाई करना है, टू हंड्रेड और थर्टी माइनस वन क्या हो जाएगा, ट्वेंटी नाइन का स्क्वायर हो जाएगा, minus two hundred thirty minus five, तो ये आपके पास क्या आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव का होल स्क्वायर और ये हमारे पास आएगा माइनस फोर। यानी अब हम जो है इसकी एवरेज रेट यानी स्पीड मालूम करना है फ्लो ऑफ वाटर की पहले पाँच मिनट के दौरान। तो हमने इसको मज़ीद सॉल्व करना है। तो ट्वेंटी नाइन का स्क्वायर लेकर जब आप टू हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे आपके पास यह आंसर आएगा। फिर आप ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर लेकर जब आप टू हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास यह आंसर आएगा। इसको मज़ीद जब आप माइनस करने के बाद डिवाइड कर देंगे माइनस फोर से तो आपके पास आ जाएगा टेन थाउजेंड एट हंड्रेड। तो ये हमारे पास जो यूनिट है इसके लीटर पर मिनट में है, यानी पर मिनट एक मिनट के अंदर इतने लीटर ऑफ वाटर जो है वो क्या करेगा, फ्लो आउट कर जाएगा। तो ये हमारे पास रिक्वायर्ड आंसर है पहले पार्ट का। दूसरा जो पार्ट है वो हमसे पूछा जा रहा है कि how fast is the water running out at the end of five minutes, यानी हमने स्पीड मालूम करनी है। स्पीड मालूम करने के लिए आपको पता है कि जो भी हमारे पास फंक्शन गिवन होता है ना, तो उसका हम डेरिवेटिव लेते हैं। ठीक है, तो यानी एफ ऑफ टी हमारे पास क्या है लिख लेते हैं पहले, two hundred thirty minus t का होल स्क्वायर है। तो जब आप इसका डेरिवेटिव लेंगे एफ डैश ऑफ टी, तो वो हमारे पास ये पावर आके इससे मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो ये हमारे पास हो जाएगा टू हंड्रेड इंटू टू और थर्टी माइनस टी और टू माइनस वन वन हो जाएगा। और उसके बाद दोबारा हम डेरिवेटिव लेते हैं इसका फंक्शन का, तो ये आ जाएगा हमारे पास थर्टी माइनस, यानी जब इसका डेरिवेटिव लेंगे तो इस कांस्टेंट का डेरिवेटिव ज़ीरो आ जाएगा और माइनस टी का डेरिवेटिव क्या आ जाएगा, minus one, sorry minus one आएगा यहाँ पर। तो ये आपके पास ये माइनस यहाँ पे आ जाएगा स्टार्टिंग में, तो two hundred multiply by two क्या हो जाएगा फोर हंड्रेड और थर्टी माइनस टी, ठीक है। तो हमें किस टाइम पे मालूम करना है, फाइव मिनट के ऊपर, तो आपने यहाँ पर एफ डैश ऑफ टी की जगह फाइव पुट करना है, तो माइनस फोर हंड्रेड और थर्टी प्लस फाइव, तो ये minus four hundred into thirty five, तो ये आपके पास आ जाएगा आंसर फोर्टीन थाउजेंड, और ये जो वैल्यू है ये माइनस में आएगी, ठीक है, क्योंकि वाटर रनिंग आउट कर रहा है, तो मतलब ये आपकी डिक्रीज़ हो रहा है ना, तो ये आपके पास आंसर आ जाएगा माइनस फोर्टीन थाउजेंड। सॉरी ये यहाँ पर जो है वो माइनस करेंगे ना, थर्टी में से फाइव को माइनस करेंगे तो ये आपके पास आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, सॉरी सॉरी ये हो जाएगा thirty minus five twenty five हो जाएगा। तो फोर हंड्रेड को जब आप ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे टेन थाउजेंड, ठीक है, तो minus ten thousand litre per minute, ठीक है, यानी एक मिनट में इतने लीटर जो है वो इस स्पीड से जो है वाटर फ्लो करेगा। तो ये हमारे पास सॉल्यूशन था क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, the height S in feet of a rocket t seconds after its launching is given by. तो ये जो आपके पास इक्वेशन गिवन है ये आपको हाइट दी गई है, ठीक है, यही एक रॉकेट है और ये उसकी हाइट है। अब आपने फाइंड ये करना है कि उसकी जो वेलोसिटी है, ठीक है, वो आपने फाइंड करनी है किसी भी टाइम के ऊपर। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, वेलोसिटी के फाइंड करने के लिए हम जो ये इक्वेशन है ना इसका हम डेरिवेटिव लेंगे, ठीक है, यानी वेलोसिटी फाइंड करने के लिए हम इस इक्वेशन का यानी d S over d t इसको लिख सकते हैं आप, और इसका हम डेरिवेटिव लेंगे तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, minus three t square और माइनस थ्री टी स्क्वायर, और यहाँ पर हम प्लस इस टू को मल्टीप्लाई कर देंगे नाइन्टी सिक्स से और t two minus one one हो जाएगा, और उसके बाद इसका डेरिवेटिव लेंगे वन नाइन्टी फाइव टी का, तो ये हो जाएगा वन नाइन्टी फाइव और प्लस ज़ीरो। इसको फर्दर सिंप्लीफाई करते हैं तो ये minus three t square plus ninety six multiply by two, ये हो जाएगा <clears throat> one ninety two T और प्लस वन नाइन्टी फाइव, ठीक है। तो ये आपके पास क्या आ जाएगी वेलोसिटी। अब जो दूसरा पार्ट ये है कि आपने ये वेलोसिटी जो है इसको t is equal to zero के ऊपर भी फाइंड करना है, थर्टी, फिफ्टी, सेवेंटी और इंटरप्रेट the results, और रिजल्ट्स को आपने डिस्क्राइब करना है। तो सबसे पहले व्हेन आपने लिखना है when t is equal to zero, ठीक है। तो जब आप यहाँ t is equal to zero put करेंगे, इधर भी ज़ीरो पुट करेंगे, इधर भी ज़ीरो पुट करेंगे, तो ये दोनों ज़ीरो हो जाएंगे, तो आपके पास क्या आ जाएगा वन नाइन्टी फाइव। अब दूसरी जो कंडीशन है when t is equal to thirty, तो जब आप थर्टी पुट करेंगे यहाँ पर इस इक्वेशन के अंदर, ठीक है, यहाँ पर थर्टी पुट करेंगे, थर्टी का स्क्वायर लेंगे, इसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पर थर्टी पुट करेंगे टी की जगह, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, फिर इसमें ऐड करेंगे, तो आपके पास जो ओवरऑल रिजल्ट आएगा, ठीक है, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, वो आपके पास आ जाएगा थ्री टू फाइव फाइव, ठीक है। बिल्कुल इसी तरीके से जब आप t is equal to fifty put करेंगे तो आपके पास रिजल्ट आएगा, इसमें एक वेलोसिटी की जो इक्वेशन है तो आपके पास रिजल्ट आएगा टू टू नाइन फाइव, ठीक है। और फिर आप जो ये पहला ज़ीरो, थर्टी, फिफ्टी और सेवेंटी, तो जब आप इसमें t is equal to seventy put करेंगे तो इस इक्वेशन में तो आपके पास रिजल्ट आएगा minus one zero six five, ठीक है। तो टाइम जब ज़ीरो था तो उसकी आ, मतलब ये वेलोसिटी थी, ठीक है, और उसके बाद जब टाइम थर्टी सेकेंड हुआ तो उसकी जो है ये वेलोसिटी थी। तो इसमें जो मैक्सिमम वेलोसिटी है अगर आप यहाँ पर बात करें तो वो थर्टी सेकेंड के ऊपर जो है इसकी वेलोसिटी जो है वो रॉकेट की मैक्सिमम थी। उसके बाद फिफ्टी सेकेंड के ऊपर इसकी वेलोसिटी इतनी थी, और सबसे जो कम वेलोसिटी थी माइनस में जब वेलोसिटी आई तो वो कितनी थी, t equal to seventy seconds पे। अब माइनस वेलोसिटी का मतलब ये है कि जब ये बैकवर्ड मूव कर रहा था, ठीक है, यानी इसका ये मतलब है। तो ये आपके पास इसकी वेलोसिटी आ गई है।
अब तीसरी जो कंडीशन है वो क्या है कि आपने मैक्सिमम हाइट फाइंड करनी है, ठीक है। जो रॉकेट, देखिए अगर आप कोई चीज़ यहाँ से थ्रो करते हैं, फॉर एग्जांपल आपने एक बॉल थ्रो की है, तो वो किसी भी हाइट के ऊपर जाके वहाँ ये रुक जाएगी, यानी यहाँ पर तो इसकी कोई ना कोई वेलोसिटी होगी, इनिशियल वेलोसिटी है और ये फाइनल इसकी वेलोसिटी है, तो फाइनल वेलोसिटी यहाँ पर एक वक्त आएगा कि इसकी ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है। यानी आप यूँ भी कह सकते हैं कि जब इसकी ख़ास हाइट के ऊपर वेलोसिटी ज़ीरो होगी तो वहाँ पर इसकी हाइट क्या हो जाएगी, मैक्सिमम हो जाएगी, उसके बाद इसने बैकवर्ड मूव करना है, ठीक है। तो इसीलिए हमें तो मैक्सिमम हाइट फाइंड करनी है, तो हम वेलोसिटी को ज़ीरो के इक्वल लेंगे तो जब तब हमारे पास जो है वो मैक्सिमम हाइट आएगी। तो ये जो हमारे पास गिवन इक्वेशन है, वेलोसिटी है ना, तो इसको हम ज़ीरो के इक्वल लेंगे और इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो आपके पास जो टाइम जो आपके पास आएगा उसके ऊपर जो है हाइट क्या होगी, वो मैक्सिमम होगी। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि लिखेंगे यहाँ पर कि when velocity is zero then, ठीक है, then आपने क्या करना है कि minus three t square plus one ninety two t plus one ninety five is equal to zero के इक्वल लेना है, ठीक है। वेलोसिटी को ज़ीरो लेना है ताकि हमें मैक्सिमम हाइट का पता चल सके। तो उसके बाद यहाँ पर माइनस थ्री कॉमन ले लें ब्रैकेट में, तो आपके पास आ जाएगा three t square minus sixty four t और minus sixty five is equal to zero, ठीक है। तो ये तो ज़ीरो हो जाएगा। तो आपके पास यहाँ पर, हाँ मैं कर लेता हूँ इसको सॉल्व, इस इक्वेशन को t square minus sixty four t minus sixty five quadratic equation है, ठीक है। तो इसमें हम इसको बिट टर्म ब्रेक कर लेते हैं, तो सिक्सटी फोर है तो सिक्सटी फाइव को वन से मल्टीप्लाई करें तो इसको ब्रेक करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, minus sixty five t plus one t minus sixty five is equal to zero. तो यहाँ पर आप टी कॉमन ले लेंगे, टी कॉमन लेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा टी माइनस सिक्सटी फाइव, और इधर भी वन कॉमन लेंगे तो ब्रैकेट में आ जाएगा t minus sixty five is equal to zero. तो एक आपके पास ये जो ब्रैकेट में है इनको आप एक दफ़ा लिख लेंगे टी माइनस सिक्सटी फाइव और दूसरा t plus one is equal to zero. तो टी is equal to एक सिक्सटी फाइव आ जाएगा और एक t is equal to minus one आ जाएगा। तो माइनस में तो नहीं होता टाइम, तो आपके पास जो है वो सिक्सटी फाइव यानी t is equal to sixty five. तो इस टाइम के ऊपर, ठीक है, सिक्सटी फाइव मिनट्स सेकंड्स के ऊपर जो है इसकी जो हाइट होगी वो क्या होगी, मैक्सिमम होगी। या फिर आप यूँ भी कह सकते हैं कि इस टाइम के ऊपर वेलोसिटी क्या होगी, ज़ीरो होगी। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे कि जो हमारे पास गिवन इक्वेशन थी, ये जो हमारे पास हाइट थी, तो यहाँ पर टी की जगह हम क्या पुट करेंगे, सिक्सटी फाइव। ठीक है, तो हमें हमारे पास क्या आ जाएगी, इसकी मैक्सिमम हाइट आ जाएगी। तो जहाँ जहाँ टी है वहाँ आप सिक्सटी फाइव पुट कर दें, सिक्सटी फाइव का क्यूब और plus ninety six sixty five का square plus one ninety five into sixty five और प्लस टेन। तो आपके पास जो फाइनल रिज़ल्ट आएगा वो आएगा one four three six six zero और ये फीट में था। ठीक है, यानी मैक्सिमम हाइट जो रॉकेट जो है वो इसमें अटेन कर रहा है वो क्या है, ये वाला ये वाली हाइट है। ठीक है, तो इस तरीके से आपने इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। उम्मीद है स्टूडेंट्स आपको समझ आ गया होगा और आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको आने वाली वीडियो जो है वो टाइम टू टाइम मिलती रहें। Thank you, अल्लाह हाफिज़।